हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो ये इवनिंग का टाइम है और दिन है आज फ्राइडे। तो मैं बना रही हूँ चाय। ये देखिए चाय बन रही है इधर, और लाइट नहीं है हमारे यहाँ। तो आप कहेंगे कि तुम्हारे यहाँ लाइट कब रहती है? मतलब ऐसा नहीं है, लाइट रहती है, अच्छी लाइट रहती है। योगी जी की मेहरबानी है कि हमारे यहाँ भी अब 24 घंटे लाइट रहती है। लेकिन इधर एक हफ्ते से बहुत ही प्रॉब्लम चल रही है। कुछ तो मौसम ने परेशान किया और कुछ ये अभी दिखाती हूँ आपको, कुछ काम चल रहा है तो इस वजह से ही हमारे यहाँ लाइट की बहुत प्रॉब्लम हो रही है। और आज गर्मी भी बहुत ज़्यादा, धूप आज तेज़ हो गई है। तो आज ब्लॉग मैं शाम से स्टार्ट कर रही हूँ। सुबह मैंने कोई ब्लॉग नहीं वीडियो बनाया और दोपहर में मैं थोड़ी सी मार्केट भी चली गई थी, तो वो भी आज देखते हैं मतलब किस चीज़ की शॉपिंग हुई है, किस काम के लिए मैं गई थी। अगर वो सामान आ जाएगा तब तो आज आपको देखने को मिल जाएगा, नहीं तो कल। मतलब आज ही आने वाला था, अभी तक तो आ गया होता, लेकिन कुछ प्रॉब्लम हो गई तो नहीं आ पाया। शॉपिंग तो हमने मतलब ऑर्डर कर दिया था एक हफ्ते पहले ही और आज डिलीवरी होने वाली थी, लेकिन अभी जब हम लोग गए तो दुकान वाले भैया बोले कि अभी थोड़ा सा कल या फिर रात को, आज रात तक हो सकता है 8-9 बजे तक। तो लाइट है नहीं, इन्वर्टर भी नहीं है। और ये विंडो की देखिए ये रोशनी आ रही है थोड़ी, तो ये काम दे रहा है। तो ये चीज़ होती है ना, नेचुरल लाइट आ रही है अभी, वरना अगर ये विंडो नहीं होती तो किचन में बिल्कुल अंधेरा रहता। तो बस यही शाम की चाय बना रही हूँ, तो उसके बाद दिखाती हूँ चलिए आपको। तो ये देखिए यहाँ पे ये जो खंभा लगा है तो यही सब तार वगैरह बदले जा रहे हैं। तो पूरे गांव में जितना भी सब लगा हुआ है सब तार बदले जाएंगे, केबल नए नए लग रहे हैं। तो इसी वजह से 9 बजे लाइट कट जा रही है और फिर शाम को 7 बजे के करीब लाइट आती है। तो अभी लगभग एक हफ्ते तक ये ही शेड्यूल रहेगा, क्योंकि जब तक पूरा बन नहीं जाएगा तब तक दिन में लाइट नहीं रहेगी। तो कई लोग लगे हुए हैं, यही सब काम दिन भर चल रहे हैं। तो फिर उसके बाद देखिए यहाँ पे करीब 7 बजे का ये टाइम है, जब लाइट आ गई थी तो फिर मैं आ गई हूँ यहाँ पे मशीन में कपड़ा डालने। यही सब दिक्कत हो रही है इस समय, पूरे दिन लाइट नहीं रह रही है। तो 9 बजे ही लाइट कट जाती है, 9 बजे मैं किचन का ही काम करती रह जाती हूँ और पता भी नहीं था कि लाइट चली जाएगी। अभी पता चला आज, मतलब सुबह कल पता लगा तो फिर आज भी कट गई। तो मुझे ये नहीं पता था कि ये अब डेली एक हफ्ते ऐसे ही चलेगा। तो यहाँ पे पौधों को भी मैं पानी दे रही हूँ, क्योंकि ये भी बिल्कुल सूख गए हैं। सुबह टाइम ही नहीं होता है कि इनको मैं पानी दूँ, शाम को ही देती हूँ। और शाम को लाइट है नहीं, टंकी का पानी बिल्कुल गर्म हो जाता है, देने लायक रहता ही नहीं है।
तो समय तो काफ़ी हो गया है, लेकिन फिर भी पौधे बिल्कुल सूख गए हैं, मुरझा गए हैं, धूप बहुत ही तेज़ हो रही है। ये तो अच्छा है कि अभी ये लाइट का काम हो जाएगा, वरना अभी आगे होता अगर मई में तो गर्मी से लोग बेहाल हो जाते, क्योंकि इन्वर्टर भी कितना चलेगा और पंखे का तो कोई मतलब ही नहीं रह जाता है फिर मई और जून में। तो अच्छा है कि कम से कम अभी ये काम निपट जाएगा तो बढ़िया रहेगा। तो बस यही सब काम मैं कर ले रही हूँ और उसके बाद मैं आ गई हूँ किचन में। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई रख दी और बना रही हूँ सब्जी। तो सब्जी में मैं वही तोरी की सब्जी बना रही हूँ। तो जिस दिन ज़्यादा काम रहता है या शाम को लेट हो जाता है तो उस दिन मैं थोड़ा सा सिंपल या इस तरह का खाना बनाती हूँ कि जल्दी से बन जाए। तो वही है ना, लाइट के चक्कर में कई सारे काम पेंडिंग थे। तो यहाँ पे मैं ये सब्जी बना रही हूँ और उधर मैं आटा भी लगा रही हूँ। तो ये बहुत ही जल्दी सब्जी बन जाती है, बहुत टाइम इसमें नहीं लगता है। तो जब मेरे पास कम समय रहता है तो गर्मियों में मैं यही सब्जी बना देती हूँ। और इधर मैंने मलाई भी रखी थी कई दिन से, मैं दो दिन से सोच रही थी लेकिन टाइम ही नहीं मिल पा रहा था और एक बाउल पूरा भर गया था तो फिर मैं दूसरा छोटा सा भगोना था उसमें मैंने फिर इकट्ठा कर लिया। आज वो भी भर गया तो आज मैंने सोचा कितना भी लेट हो आज तो मैं इस काम को निपटाऊंगी ही। तो मलाई निकालने के बाद मैंने ये सोचा था कि इसको पहले मक्खन निकाल लेती हूँ, फिर किसी मतलब सुबह भी या जब भी टाइम मिलेगा तो गैस पे रख दूँगी तो घी बन जाएगा। तो लेकिन फिर रात को टाइम मिल गया था थोड़ा सा, तो वही दिमाग में चलता रहता है ना कि जो काम जितनी जल्दी निपट जाए तो उतना ही अच्छा रहता है, और हम छोड़ देते हैं ना तो फिर वो काम आजकल आजकल होते ही रहता है। और रात को बहुत सारे एक्स्ट्रा काम हो जाते हैं, अगर टाइम थोड़ा सा आधा एक घंटा हम टाइम निकाल लें ना तो रात को काफ़ी सारे काम अगले दिन वाले बहुत सारे काम हो जाते हैं। और थोड़ा बहुत लेट भी हो जाता है तो ये रहता है ना कि चलो कोई दिक्कत नहीं है, रात है, सोना ही है। और मेरी मम्मी कहती हैं ना कि रात अपना होता है, तो रात को तुम कितने बजे तक भी काम कर सकती हो, सारे काम निपटा के सो सकती हो। तो उनका ये मानना था। और जब हम लोग छोटे थे तो मम्मी भी इसी तरह से काम करती थी मेरी, रात को ही बहुत सारे काम निपटा के तभी सोती थी। और पहले तो देखिए इतनी सुविधा भी नहीं थी, अब तो बहुत ज़्यादा सुविधा हो गई है, हमें किचन में ही सारे काम कर लेने होते हैं। और पहले तो ऐसा नहीं था, बाहर भीतर पानी की सुविधा नहीं थी तो बहुत ही दिक्कतें होती थी, तो पहले तो काम और भी ज़्यादा होते थे। तो यहाँ पे देखिए सब्ज़ी बन गई है और मैं बना रही हूँ रोटी। तो अभी बस रोटी बना के तुरंत खाना भी लगा दूँगी।
तो यहाँ पे मैंने सब्ज़ी ले ली है और प्याज और खीरा कट करके रोटी लेके मैं चली गई थी इनको देने खाना और उसके बाद मैं तन्मय को निकालूँगी। तो वो तन्मय जो है तोरी की सब्ज़ी मन से नहीं खाता है। तो आज मैंने सुबह छोले बनाए थे। तो एक कारण ये भी था ये सब्ज़ी बनाने का कि सुबह मसाला वाला थोड़ा हो गया था तो शाम को सिंपल सी सब्ज़ी सही रहती है और छोले थोड़े से बचे भी थे तो ये टेंशन भी नहीं थी कि तन्मय कैसे खाएगा। तो उसके लिए मैं यहाँ पे छोले गरम कर रही हूँ। तो वो छोले रोटी खा लेगा और हम लोग सब्ज़ी रोटी। तो खाना पीना साफ़ सफाई सब हो चुकी है। किचन को मैंने अच्छे से क्लीन कर दिया है और मैं दूध वहाँ पे निकाल के आई हूँ और घी मैंने रख दिया है। घी उधर हो रहा है क्योंकि थोड़ा सा टाइम था तो मैंने रख दिया कि जितने देर में और सारे काम मैं निपटाऊँगी उतने देर में घी हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे पूजा के बर्तन धो रही हूँ। रात को ही ना पूजा के बर्तन धो लेने से सुबह बहुत ही आराम रहता है। जैसे मैं अगर सुबह अर्ली मॉर्निंग नहाती हूँ तब तो बहुत ही अच्छा रहता है कि बर्तन धोने की जल्दी नहीं रहती है, ये काम नहीं रहता है, बस नहाना और पूजा रूम की सफाई करना, सिर्फ पूजा करना रहता है। तो बर्तन धोने का काम ये इतना टाइम बच जाता है। तो ये काम अक्सर मैं रात को ही कर लेती हूँ। और यहाँ पे देखिए घी हो रहा है तो उतने देर में मैं यहाँ पे सब्ज़ी भी सुबह के लिए कट कर लूँगी। तो ये सारे काम अगर रात को कर लिए जाए ना तो सुबह का थोड़ा सा टेंशन कम हो जाता है और इन कामों में थोड़ा सा टाइम लगता है। देखिए सब्ज़ी कट करने में तो मुझे जैसे लगता है कि बहुत ही समय लगता है। अगर सब्ज़ी कट रहती है तो खाना बनाने में दिक्कत नहीं होती है, फटाक से बस कढ़ाई में डालो और भी कई सारे काम निपटा लिए जाते हैं साथ में।
तो यहाँ पे मैंने सब्ज़ी भी कट कर ली है और घी भी हो गया है और अब दूध गर्म कर ले रही हूँ तन्मय के लिए। तो ये काम होने से अब है ना कि कल का थोड़ा सा टेंशन ख़त्म हो गया है कि अब नहीं चलो पाँच दस मिनट अगर लेट भी उठेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी, काम हो जाएगा आसानी से। तो बस वीडियो का एंड मैं यहीं पे कर रही हूँ। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good night.